हम जिसमें भी ट्रेड कर रहे हैं, हमें ये देखना है कि डिमांड की तरफ एक्शन ज़्यादा है या सप्लाई की तरफ एक्शन ज़्यादा है। अच्छा खासा भाग जाता है तब हमारी नज़र उस पर आती है, अरे ये तो आज के टॉप गेनर्स में है, अरे ये तो आज के टॉप लूजर्स में, ये तो ऑलरेडी पाँच परसेंट बढ़ चुका है, अरे ये तो इतने दिन में दस परसेंट बढ़ चुका है, इसी को लेते हैं क्योंकि ये दस परसेंट बढ़ चुका है, ये और बढ़ेगा। आज जिसको हम price action कह रहे हैं, पहले कहते थे भाव भगवान है, मतलब price action is everything. Hello friends, ये हमारा टॉपिक है कि मैं price action को कैसे यूज़ करती हूँ। Price action, action, action हम सुनते हैं कि price action, price action. Action मतलब स्टार्ट, कट मतलब फिनिश। ये टर्म्स हमने बहुत बार कई जगह अलग-अलग तरीके से सुने हैं। एक्शन, कट, तो यहाँ पे भी एक्शन, कट, समझ जाइए। एक्शन मतलब एक्शन लेने का टाइम आ गया, कट मतलब पोजीशन कट करने का टाइम आ गया। मेरा हमेशा ये कहना है कि इंडिकेटर्स है, ऑसिलेटर्स है, ये सब सपोर्टिव है। अल्टीमेटली हम price action देखते हैं। Price action का मतलब क्या होता है? अब price action का मतलब मार्केट में डिमांड है या सप्लाई है, जो पर्टिकुलर स्टॉक है या इंडेक्स है, हम जिसमें भी ट्रेड कर रहे हैं, हमें ये देखना है कि डिमांड की तरफ एक्शन ज़्यादा है या सप्लाई की तरफ एक्शन ज़्यादा है। हम कंटिन्यूअसली प्राइस मूवमेंट देखते हैं और क्या होता है, जब प्राइस भागने लगता है और अच्छा खासा भाग जाता है तब हमारी नज़र उस पर आती है, अरे ये तो आज के टॉप गेनर्स में है, अरे ये तो आज के टॉप लूजर्स में, ये तो ऑलरेडी पाँच परसेंट बढ़ चुका है, अरे ये तो इतने दिन में दस परसेंट बढ़ चुका है, इसी को लेते हैं क्योंकि ये दस परसेंट बढ़ चुका है, ये और बढ़ेगा। और बहुत बार ऐसा होता है कि जैसे ही मैंने एंट्री की दस परसेंट ऊपर, वो भाई साहब तो वहीं अटक गए, नीचे भी आना शुरू हो जाते हैं, नहीं तो वहीं खड़े हो जाते हैं, बोला अब मैं नहीं चलूँगा। क्यों? आपने बाई जो कर लिया। तो क्या मैंने कोई गलती की बाय करके? मैंने गलती ये की कि जो स्टॉक ने इतना रनअप ले लिया, मैंने उसे एक बार भी देखना जरूरी नहीं समझा कि ये रनअप कितने शॉर्ट पीरियड में हुआ, और अगर ये शॉर्ट पीरियड में हुआ है तो जिन्होंने नीचे के भाव में बाय किया है वो प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए आएंगे ना, तो कहीं ऐसा ना हो कि वो निकल रहे हैं और हम एंटर कर रहे हैं, वो तो फिर बहुत तकलीफ वाली बात हो जाएगी। ऐसी सिचुएशन में बॉटम तो मुझे नहीं मिलेगा, मैं ये तो कह सकती हूँ कि बॉटम मुझे नहीं मिलेगा बाइंग के लिए और सेलिंग के लिए टॉप नहीं मिलेगा, रिवर्सल इफेक्ट हो सकता है, बट बॉटम बाइंग और टॉप सेलिंग बहुत ही कोई हज़ार ट्रेड में से एक ट्रेड ऐसा हो गया कि मैंने टॉप में बेचा है, उसके बाद भाव ऊपर नहीं गया हो और मैंने बॉटम में ख़रीदा होगा जिसका भाव उसके बाद नीचे नहीं गया। बट कोई हज़ार में से एक ट्रेड नॉट पॉसिबल. तो क्या देखना है मुझे? मुझे बेसिकली एक डिमांड और सप्लाई। अब मैं जो डिमांड देखती हूँ वो कहाँ देखती हूँ? सपोर्ट के लेवल पे। मैं जो सप्लाई देखती हूँ वो रेजिस्टेंस के लेवल पे। लेट अस से मेरे पास वैरायटी ऑफ सपोर्ट जोन्स हैं। दे कैन बी ऐसे प्राइस ऐसे मूव कर रहा है और यहीं पे बार बार सपोर्ट ले रहा है, फिर घूम रहा है, तो ये एक सपोर्ट जोन हो गया। फिर मान लो मार्केट नीचे जा रहा है, मैंने बॉटम लाइन बनाई और प्राइस ऐसे उसी को लाइन को टच करके और घूम रहा है, ये भी एक वैरायटी का सपोर्ट जोन हो गया। मान लो कोई प्राइस ऊपर गया, ऊपर जाके करेक्ट करता है एज पर फिब रिट्रेसमेंट, वो भी एक सपोर्ट जोन हो गया। अब इनमें से कौन सा सपोर्ट जोन मुझे यूज़ करना है, कौन सा नहीं करना है। तो Price action के लिए मैं वन डिग्री या टू डिग्री लोअर भी जा सकती हूँ, नहीं तो डिमांड है या नहीं, सपोर्ट पे मुझे कुछ चीज़ें जो है बहुत पसंद आती है। सबसे पहली बात, जैसे ही दुकान खुलती है और अगर दुकान के बाहर क्लाइंट्स की लाइन लगी है परचेजिंग के लिए, तो एंट्री के टाइम पे आप खुश हो जाते हो, अरे वाह आज तो इतने बायर्स हैं मेरी दुकान के सामने कि जैसे ही मैंने एंट्री की धड़ाधड़ बाइंग ऑर्डर्स आ गए, लोग आ रहे हैं, खरीद रहे हैं, तो अच्छा लगता है। वैसे ही मैं भी मार्केट को देखती हूँ और किसी भी स्टॉक में जब सपोर्ट के पास में ओपन और लो नियर बाय, नियर बाय का मतलब approximately half percent to one percent के आसपास का मैं नियर बाय कहती हूँ, उससे ज़्यादा होता है तो मैं छोड़ देती हूँ। और ये मैं देखती हूँ मार्केट को सेटल डाउन होने के बाद, पंद्रह बीस मिनट छोड़ देते हैं मार्केट को सेटल डाउन होने के लिए। उसके बाद हाँ मानती हूँ बहुत सारे स्टॉक पंद्रह मिनट में ही भाग जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जो भाग जाते हैं या भाग रहे हैं, वो रनअप लेके वापस नीचे आ जाते हैं उन्हीं पंद्रह बीस मिनट में। तो ऐसी सिचुएशन में तो फंसने के चांस ज़्यादा है ना, थोड़ा आराम से काम कर लेंगे। हमें कौन सा रोज़ के दस बीस पच्चीस पचास शेयर में काम करना है, एक दो तीन शेयर हाथ आ गए अच्छे खासे, काम कर लिया। इंट्राडे पोजिशनल जो भी है, पोजिशनल में करते हैं, हफ्ते भर की पोजीशन होल्ड करते हैं, अच्छा रिटर्न आ जाए निकल सकते हैं।
अच्छा बुरा तो सबके पॉकेट पे डिपेंड करता है ना, बट ऑन एन एवरेज हम ये देखते हैं भाई वीक का दो परसेंट तीन परसेंट मिल जाए तो वी आर हैप्पी. तो इसका मतलब ये नहीं कि महीने का दस बारह परसेंट हो गया। अगर महीने के ओवरऑल लॉस भी है, प्रॉफिट भी है, सब मिला मिलू के तीन से चार परसेंट नेट में घर ले गए तो बहुत बड़ी बात हो गई। लेकिन वही चीज़ डिसिप्लिन, स्टॉप लॉस बहुत ज़रूरी है। तो सपोर्ट के पास में ओपन और लो अगर नियर बाय मिल जाता है, मतलब क्या हुआ, जैसे ही मैंने दुकान खोली बायर्स की लाइन लगी हुई है, बाय कर रहे हैं और बायर्स कम नहीं हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि पंद्रह बीस मिनट निकल गए और लो नहीं टूटा, प्राइस वहीं पास में ही है। ऐसी सिचुएशन में मैं एक बाय ट्रेड ले सकती हूँ। अच्छा, ये रनअप कितना होता है? रनअप हमें जैसे दो से तीन परसेंट चाहिए, तो एक छोटी सी चीज़ है जो मैं चार्ट पे दिखाती हूँ, हमारा टारगेट और स्टॉप लॉस और बेस्ड ऑन price action.
अगर आप ये video अब तक देख रहे हैं तो आपका ये जानना जरूरी है कि इंडिया में 95% ऑफ द traders लॉस में रहते हैं। trading से पैसे कमाना मुश्किल नहीं है, बट टॉप 5% में आने के लिए सही नॉलेज और trading सिस्टम फॉलो करना जरूरी है, जो आपको एक्सपीरियंस प्रोफेशनल्स ही सिखा सकते हैं। Upsurge dot club का technical analysis course आपके trading जर्नी का परफेक्ट स्टार्टिंग पॉइंट है, क्योंकि इसे Jyoti Budhia Mam ने सिखाया है, जिनके पास 37 इयर्स का एक्सपीरियंस है। इस कोर्स में candlesticks, indicators and chart pattern जैसे कई सारे कॉन्सेप्ट्स प्रैक्टिकली कवर किए हैं, which will make you a pro trader. तो आज ही डिस्क्रिप्शन में दी गए लिंक पे क्लिक कीजिए और अपनी trading जर्नी शुरू कीजिए at just 499। Now let's get back to the video.
अभी ये एक स्टॉक है, इसको रिप्ले मोड में दिखा रही हूँ जिससे समझ में आए कि मैं कैसे करती हूँ। लेट अस से आज ये मेरे पॉजिटिव जोन में है और पॉजिटिव जोन में मुझे ओपन और लो नियर बाय मिल गया। तो ओपन और लो आप कहाँ देखेंगे? यहाँ पे जहाँ भी मेरा कर्सर होगा यहाँ पे ओपन हाई लो क्लोज लिखा हुआ है। तो यहाँ मैंने कर्सर लिया, क्या प्राइस है ओपन 518.45 और लो है 518, जो कि मेरे हाफ टू वन परसेंट के अंदर अंदर आता है। क्या ये मेरे बाइंग जोन में है? आर एस आई अबाव 50। अब मैं आर एस आई अबाव 50 की बात क्यों कर रही हूँ? क्योंकि ओपन लो है, आर एस आई भी अबाव 50 है। तो फ्रेंड्स, मैंने क्या है ये सारे वीडियोस रिकॉर्ड किए हैं। जैसे जैसे आप लोग की रिक्वेस्ट आती है, डिमांड आती है, वैसे वैसे मैं वीडियोस बनाती हूँ। और ये भी कहूँगी कि जो video आपको पसंद आए उसे लाइक कीजिए, तो मुझे भी ये समझ में आएगा कि आप लोग को कौन से टॉपिक बहुत अच्छे लगते हैं, तो उनमें मैं एडवांस टॉपिक्स और लेके आऊँगी। मेरे पास जितना भी नॉलेज है ना, मैं शेयर करना चाहती हूँ, तो कमेंट में भी डाल दीजिए अगर आपको अपने कोई पसंदीदा टॉपिक पे नॉलेज चाहिए, इन charts ऑप्शंस जो भी है मैं बताऊंगी। और ये वीडियोस भी देख लीजिएगा आई बटन क्लिक करके, ऑप्शंस के हैं और आरएसआई पे जहाँ पे मैं अभी बात कर रही हूँ कि आरएसआई अगर अबाव 50 है तो, अगर आरएसआई अबाव 50 है, जी बिल्कुल है, आरएसआई अबाव 50 है। अब आरएसआई अबाव 50 ओपन और लो ऑलमोस्ट हो गया। मैंने ये ट्रेड ले लिया लेटेस्ट से साढ़े नौ बजे। सबसे पहली बात, मेरा इसमें पहला टारगेट क्या आएगा, तो मैं क्या करती हूँ, इसके लिए यहाँ से हॉरिजॉन्टल लाइंस ड्रॉ करनी शुरू कर दूंगी जो प्रीवियस स्विंग हाइज है। ये पहला प्रीवियस स्विंग हाई है, उसके बाद का ये स्विंग हाई है, उसके बाद का ये स्विंग हाई है। तो ये सब देखते हुए मेरे पास क्या सिचुएशन बन रही है, टारगेट अप्रॉक्सीमेटली 550 थर्ड टारगेट आ रहा है और इसको हम पकड़ रहे हैं लेटर से 522 या 525 के आसपास भी पकड़ रहे हैं। तो यस ओके, हमारा स्टॉप लॉस जो आ रहा है वो अराउंड दस रुपये का स्टॉप लॉस पहला टारगेट अगर है तो करीब बारह तेरह रुपये का पहला टारगेट है, दूसरा टारगेट हमारा उससे भी करीब दस बारह रुपया ऊपर है और फिर उसके बाद हमारा उसके भी आठ दस रुपया ऊपर है। ऐसे करके हमारे पास तीन टारगेट हो गए। अब हम इसमें आगे चलते हैं और मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए मेरा पहला टारगेट अचीव हो गया, उसके बाद दूसरा टारगेट की तरफ भी आ गया। जो चीज़ मुझे देखने मिल रही है 529.45 का ओपन है, यहाँ पर देखिए, तो सेकेंड डे 529.45 का ओपन है और 527.45 का लो है। मतलब ओपन और लो ऑलमोस्ट आज भी सेम है, मेरे रेंज में है, आरएसआई भी अबव 50 है, मेरा कल का ट्रेड का अभी तक एसएल हिट हुआ नहीं है। ओके, अब यहाँ पे जो मेरा पहला टारगेट है मैं पार्ट प्रॉफिट्स बुक कर लूँगी। इस पार्ट प्रॉफिट के लिए क्या है, ये मैं क्यों बुक करती हूँ, जिससे कि अगर मेरा स्टॉप लॉस बाद में हिट हो जाता है तो बड़ा लॉस नहीं है। अब प्राइस क्या बोल रहा है कि मैं रेजिस्टेंस पे हूँ तो मैंने पार्ट प्रॉफिट बुक किया। अब नेक्स्ट डे जब मार्केट वापस ओपन होता है, फिर से ओपन और लो सेम है। अब मैं so what is my action saying, continue. अभी तक मार्केट ने कट नहीं बोला है मुझे, तो दिख रहा है कि कैसे मैं ट्रेड ले रही हूँ। Price action बराबर चल रहा है, मार्केट क्या बता रहा है, मैं बाइंग जोन में हूँ, ओपनिंग के साथ ही मैं गिरने को तैयार नहीं हूँ। स्टॉप लॉस हम ट्रेल कर लेंगे, जैसे ही थर्ड डे होता है हम इसके नीचे स्टॉप लॉस ले आएंगे। और प्लस मैंने पार्ट प्रॉफिट्स बुक किया हुआ ही है, अब वापस रेजिस्टेंस के पास में क्लोज कर रहा है, फिर थोड़ा सा प्रॉफिट बुक कर लेंगे। फिर आगे चलते हैं, थर्ड टारगेट की तरफ जाता है कि एसएल हिट होता है, देखते हैं वहीं पे है ना एसएल हिट हुआ। ये देखिए हमारा थर्ड टारगेट भी अचीव हो गया। और उसके बाद आरएसआई भी 70 के ऊपर है। अभी तक मार्केट ने ऑफिशियली मुझे कट नहीं बोला है। Let's continue. मैं कट कब करूँगी? जब मुझे ओपन और हाई ऑलमोस्ट सेम मिलेगा या मेरा ट्रेलिंग एसएल हिट हो जाएगा, जो कि इस लाइन के नीचे अब मेरा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है। तो let us go further. इस लाइन के नीचे क्लोज हुआ, गैप डाउन, मेरा एसएल हिट हो गया, ट्रेलिंग एसएल हिट हो गया। उसके बाद वो ऊपर गया कि नहीं गया उससे मुझे कोई लेना देना नहीं है। मेरा ट्रेलिंग एसएल हिट हो गया मतलब हो गया, आरएसआई 70 के नीचे आ गई, प्राइस इस लाइन के नीचे क्लोज हो गया, I am done. मेरे पास ये पूरी रैली का अगर सारा पैसा नहीं भी आया है तो जो मुझे चाहिए था 2 से 3% तो उतना तो आ ही गया होगा। तो price action जब आता है तो उस बेसिस पे हमें ट्रेड लेना है। एक्शन भी आ गया, कट भी आ गया, ये हो गया बाइंग। अब हम देखते हैं सेलिंग। फ्रेंड्स ऐसा है, होमवर्क तो करना पड़ता है, प्रैक्टिस तो करनी पड़ती है। जब हम अपने कुछ पर्टिकुलर स्क्रिप्ट्स फॉलो कर रहे हैं जो हमारे trading पोर्टफोलियो में है या हमारे इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो में है, तो हम उनको थोड़ा बेच के वापस लेना भी पसंद करते हैं। स्टडी तो करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर मुझे इंडिकेशन मिलता है। सबसे पहले मैं देखती हूँ इंडिकेशन है कि नहीं है। तो इंडिकेशन में प्राइस ने बनाया हायर हाई और आरएसआई ने बनाया लोअर हाई। तो ये चीज़ मैंने जब स्टडी की मुझे दिखाई दे दी रात को प्रीवियस डे। अब मेरी उस पे नज़र एक दिन, दो दिन, तीन दिन रहेगी, किस दिन वो ओपन हाई देगा, और ओपन हाई पास में देगा तो मैं उसमें ट्रेड करूँगी, और अगर स्टॉक है तो बेच के वापस भी ले सकती हूँ, कैश में भी कर सकती हूँ, नहीं तो फिर शॉर्ट तो मैं एफओ में ही कर सकती हूँ, कैश में तो इंट्राडे कर सकती हूँ। बट अदरवाइज़ अगर मुझे लंबा होल्ड करना है तो मैं या तो एफओ में काम करो या फिर, अ, मेरे पास स्टॉक है तो वो बेच के बाद में ले सकती हूँ। ये गिरा, ओपन और हाई ऑलमोस्ट सेम है, 585 एंड 585, हाई का हाई है। और अब जब ये बन जाता है तो जैसे मैं ऊपर जाते टाइम टारगेट्स बनाए, ये मेरा स्टॉप लॉस रहेगा इसके ऊपर और ये मेरा पहला टारगेट रहेगा। क्या ये टारगेट एक दो तीन चार पाँच छः सात, ऑलमोस्ट सेवन डेज में ये टारगेट आ गया। लेकिन एक दिल की बात बताती हूँ, अगर ये एक ही दिन में मुझे इतना, एक या दो दिन में मुझे इतना फॉल दे देता है एक डेढ़ परसेंट, और सच में तो अगर एक डेढ़ पर, एक परसेंट भी दे देता है, डेढ़ परसेंट भी दिन में, तो नाइन्टी परसेंट traders जो है वो पोजीशन काट के जाएंगे, घर नहीं लेके जाएंगे। लेकिन फिर भी अगर मैं रूल बेस चलूँ तो रूल बेस के हिसाब से मेरे हाथ में डिलीवरी है वो छोड़ दूंगी और ये मेरा पहला टारगेट होगा। ये पहला टारगेट के बाद जैसे मैं ड्रॉ करती हूँ वैसे ही ड्रॉ करूँगी। तो ये हुआ मेरा पहला टारगेट। देखिए इसको अब मैं थोड़ा और स्ट्रेच करूँ तो यहाँ से यहाँ से सब यही आ रहा है ना पहला टारगेट, मतलब ये अगर टूट गया कितना, वन टू थ्री, अगर ये टूट गया तो फॉल आएगी बड़ी, और जो आपको मुझे दिख भी रही है कि आई है, मेरा सेकंड टारगेट होगा ये उसके पहले का स्विंग लो, सीधा आके वहीं रुका। जैसे जैसे आता जाएगा मैं कवर करते जाऊंगी। अच्छा, एक और ट्रिक शेयर करती हूँ। अगर मान लो आपने फ्यूचर्स में बेचा है, ये सिर्फ अगर फ्यूचर्स में बेचा है तो कर सकते हैं और हाथ में पैसा होना चाहिए, अदरवाइज नहीं कर सकते। तो फ्यूचर्स में बेचा है एक लॉट, तो यहाँ पे आके मैं आधी लॉट कैश में बाय करके कम कर सकती हूँ, मतलब पार्ट प्रॉफिट बुकिंग कर लिया। ये मैं बाइंग में नहीं कर सकती एफओ में, बिकॉज मैं कैश में शॉर्ट नहीं कर सकती। फिर वापस जब ये सेकेंड पॉइंट आया और भी बाय कर सकती हूँ और या फिर पूरा स्क्वायर ऑफ कर सकती हूँ। जब स्क्वायर ऑफ करना होगा तो फिर मैं फ्यूचर्स पूरा स्क्वायर ऑफ कर दूंगी, कैश में भी जो मेरे पास होगा वो भी स्क्वायर ऑफ कर दूंगी, अगर मैंने शॉर्ट के हिसाब से कैश में पार्ट प्रॉफिट बुकिंग की है तो। तो ये एक और तरीका है कि हम पार्ट प्रॉफिट भी बुक कर सकते हैं अगर हम फ्यूचर्स में शॉर्ट करते हैं। पार्ट प्रॉफिट ही बुकिंग नहीं, अगर मेरे पास हाथ में पैसा है और मुझे पूरी लॉट नहीं बेचनी है तो मैं जितने शेयर्स मुझे बेचने हैं एक लॉट बेच के बैलेंस में कवर कर सकती हूँ, तो मुझे कोई बहुत बड़ी क्वांटिटी नहीं बेचनी पड़ेगी, बट हाथ में उसमें पैसा होना बहुत ज़रूरी है। नेट में मेरा कम क्वांटिटी भी शॉर्ट हो सकता है। इस तरह से हम प्राइस देख रहे हैं और कितने अच्छे से एक्शन दिख रहा है। यही चीज़ मान लो मेरे पास charts नहीं है और मैं स्क्रीन को देख के कर रही हूँ, तो स्क्रीन पे भी तो मुझे ओपन और हाई दिख रहा है या ओपन और लो दिख रहा है। तो देखिए कि आज किस दिन कौन सा ओपन हाई कौन सा ओपन लो है और प्राइस जो है वो ऊपर चल रहा है कि नीचे चल रहा है, वो देखने के लिए वीवैप का भी यूज़ कर सकते हैं हम। तो Price action कहे तो ही एक्शन लेना है, अगर Price action नहीं कहे तो एक्शन नहीं लेना है। अब मान लो यहाँ पे भी मुझे नेगेटिव डाइवर्जेंस मिला, लेकिन यहाँ पे ओपन हाई नहीं मिला। अब यहाँ पे मुझे एक्शन नहीं मिला because opening के साथ में ही सेलर्स नहीं आए हैं। पहले मार्केट खुला, बायर्स मार्केट को ऊपर ले गए, फिर नीचे आया, तो ऐसे में तो कंफ्यूजन हो जाता है ना। मुझे चाहिए कि मेजॉरिटी आज सुबह से हो क्या रहा है, ओपनिंग के साथ क्या हो रहा है, तो वहीं से मैं ट्रेड को पकड़ना पसंद करती हूँ। मिस तो मिस, नो प्रॉब्लम, लेकिन जब ट्रेड चाहिए तो इसी तरह से चाहिए। और दूसरी बात, ऐसा कुछ नहीं है कि मेरे सारे ट्रेड्स पॉजिटिव जाते हैं, मेरे एसएल भी हिट होते हैं, और लेकिन एसएल रखती हूँ, हिट होते हैं तो होते हैं, कांट हेल्प। और इसीलिए एसएल हिट होने देती हूँ क्योंकि मार्केट किसी के कंट्रोल में नहीं है। मेरी स्टडी बहुत अच्छी है, मैंने ये मान लिया कि I am the best, ये मैं अपने आप में सोच सकती हूँ, लेकिन मुझे थोड़ी ना पता है कि मेरे से भी तो बेस्ट बहुत सारे लोग हैं, उन्होंने क्या स्टडी कर रखा है। और उससे भी बड़ी बात, अगर कोई इवेंट हो गया अचानक से, या मान लो कहीं से कोई सेलिंग या बाइंग प्रेशर आ गया, वो तो मुझे नहीं पता ना। ऐसी सिचुएशन में मैं फंस सकती हूँ, मेरे अपने आप में बेस्ट होने की कोई वैल्यू ही नहीं रह गई ना। तो इसलिए मुझे मार्केट से कोई ईगो नहीं है भाई, मैं बेस्ट नहीं हूँ, मैं अपना ट्रेड कर रही हूँ, अपना पैसा निकाल रही हूँ, मैं उसी में खुश हूँ, मुझे अपना काम मिल जाता है। बट एक बात है जो हमेशा से सुनती आई हूँ, रिंग टाइम से सुन रही हूँ, अपने ग्रैंड पेरेंट्स से सुन रही हूँ, पापा से, मम्मी से, सबसे यही सुना है। आज जिसको हम Price action कह रहे हैं, वो चीज़ को पहले कहते थे और आज भी कहते हैं, भाव भगवान है, मतलब Price action is everything. तो फ्रेंड्स ऐसा है कि इंडिकेटर्स हैं, ऑसिलेटर्स हैं, मतलब चाहे वो मूविंग एवरेज हो, चाहे वो आरएसआई हो, चाहे वो एमएसीडी हो, जो भी आप यूज़ करते हो, इवन मैं भी वैसा ही करती हूँ। वो लोग मुझे कितना भी इंडिकेशन दे दे नेगेटिविटी की, जब तक प्राइस में मुझे वो एक्शन नहीं मिले, ब्रेकआउट, ब्रेकडाउन, सपोर्ट से रिवर्स, रेजिस्टेंस से रिवर्स, विथ ओपन हाई के पास वाला कैंडल, तब तक मैं ट्रेड नहीं लेती हूँ। मतलब एक्शन की आवाज़ तो आनी चाहिए मार्केट से, तभी एक्शन होगा, तब तक एक्शन नहीं होगा।
Thank you.